नमस्ते, मैं रुपेश चौधरी और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगी Azithromycin tablet के बारे में। जी हाँ, Azithromycin tablet जो है वो एक एंटीहिस्टामिन क्लास की ड्रग्स है, ठीक है। एंटीहिस्टामिन क्लास की ड्रग्स होने के नाते ये एंटीबायोटिक मेडिसिन भी कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि ये जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो अर्थात वायरसेस के द्वारा इन्फेक्शन हुआ हो, वो दोनों को स्टॉप करके उसकी ग्रोथ और वो वायरस और बैक्टीरिया जो है उसकी डिस्ट्रॉय करके हमें बचाती है, ठीक है। तो आज इसी Azithromycin tablet के बारे में बताऊंगी, इसका यूजेज क्या क्या है और इसकी साइड इफेक्ट क्या रहेगा और इसकी डोजेज क्या होगी और इसके ब्रांड नेम में क्या क्या आता है मार्केट में, ठीक है, वो सारे बातें इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो अंत तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और मन में कोई भी प्रश्न हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए, ठीक है, और वीडियो अंत तक देखिएगा। Azithromycin tablet, जी हाँ, Azithromycin tablet एक एंटीहिस्टामिन क्लास की ड्रग्स है और इसे एंटीबायोटिक भी कहा जाता है, क्योंकि बेसिकली एंटीबायोटिक टैबलेट क्या करती है, वायरस और बैक्टीरिया के द्वारा इन्फेक्शन जो होता है उसकी ग्रोथ को रोक कर उसे डिस्ट्रॉय करने में मदद करती है, ठीक है। और बात करें Azithromycin tablet की स्ट्रेंथ की, तो दो से पचास एम जी में आता है, पाँच सौ एम जी में आता है और 100 mg dispersible tablet में आती है। दो से पचास एम जी जो है वो बच्चों के लिए रिकमेंडेड करती है, जो छः वर्ष से नीचे है उसके लिए है दो से पचास एम जी, ठीक है। और बात करें पाँच सौ एम जी, पाँच सौ एम जी जो है छः वर्ष से ऊपर का जितना भी एज का है उसे दिया जाता है पाँच सौ एम जी। और जो 100 mg dispersible tablet है ये एस ओ एस के दौरान भी प्रयोग में लाया जा सकता है, दिन में दो बार, जब भी आपको इसकी आवश्यक पड़े तब दे सकते हो, दिन में दो बार ही, ठीक है। और ये dispersible tablet क्यों कहा गया है, क्योंकि जो जिसे निगलने में समस्या आ रही है, जैसे कि कोई भी दो वर्ष से नीचे का बच्चा है वो, वो तो नहीं निगल सकती है ना टैबलेट, तो उसे ये dispersible tablet दिया जाता है। क्योंकि डिस्पर्सिबल क्यों कहा गया है, क्योंकि ये पानी के कांटेक्ट में आता है, आते ही ये घुल जाता है, ठीक है। पानी में रखने पर ये दो तीन मिनट में ही घुल जाता है, तो घुलने के बाद आप बच्चे को पिला देते हो, तो वही है dispersible tablet, ठीक है। और बात करें इसकी इंडिकेशन की, जी हाँ, इंडिकेशन को यूजेज भी कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इंडिकेशन का मतलब होता है इसे क्या-क्या होने पर प्रयोग में लाया जा सकता है। तो बात करें Azithromycin tablet का यूजेज का, ठीक है, टॉन्सिलिटिस होने पर इसे प्रयोग में लाया जा सकता है। टॉन्सिलिटिस उसे कहते हैं जो टॉन्सिल होने पर इन्फेक्शन होता है, ज़्यादा दिन होने पर इन्फेक्शन हो जाता है, उसे ही टॉन्सिलिटिस कहा जाता है, ठीक है। और सोर थ्रोट इन्फेक्शन, जब भी हमारे गले में खराश आना, बोलते वक्त दर्द होना, उसे ही सोर थ्रोट इन्फेक्शन कहा जाता है, ठीक है। और वेजिनल वाइट डिस्चार्ज, जी हाँ, वेजिनल वाइट डिस्चार्ज कब होती है, जब भी वेजिनल एरिया में अर्थात पार्ट्स में इन्फेक्शन होगा तभी वेजिनल वाइट डिस्चार्ज आता है, ठीक है। रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन, जब भी हमें कॉमन कोल्ड लगे और जो भी हो तब रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है, ठीक है। और ब्रों क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, ये क्रोनिक ब्रोंकाइटिस एक लंग्स की डिजीज़ है, ठीक है। लंग्स में जब भी इन्फेक्शन होता है तो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होता है, ठीक है। ये होने पर सांस लेने में बहुत तकलीफ होता है, ठीक है। और बात करें निमोनिया को, निमोनिया तो आप सभी जानते ही है, ये बच्चे बच्चे में ज़्यादा दर में देखा जाता है, ठीक है। और बात करें चेस्ट इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन में होल चेस्ट आ जाता है, जैसे कि रिस्पिरेटरी ट्रैक हो गया, आपको लंग्स डिजीज हो गया, जो भी हो सकता है, ठीक है, सभी हो सकता है। और साइनसाइटिस, साइनस में जब भी इन्फेक्शन हुआ है तो उसे साइनसाइटिस कहा जाता है। साइनस जमा चार प्रकार के होते हैं, आप सभी को मालूम ही होगा, ठीक है। और बात करें otitis media, otitis media middle ear infection है, ठीक है। कानों में जो बोन होती है वो तीन प्रकार की बोन होती है, एक अंदर होती है, एक मिडल में होती है और एक बाहर में होती है, ठीक है। और जो मिडल ईयर इन्फेक्शन होती है वो ओटाइटिस मीडिया होती है, ठीक है, ओटाइटिस बोन होती है, ठीक है। तो ओटाइटिस मीडिया में इन्फेक्शन हुआ है तो हम ये Azithromycin tablet प्रयोग में ले सकते हैं, ठीक है। और बात करें कॉमन कोल्ड, कॉमन कोल्ड तो सभी को मालूम ही है, तो उसमें भी प्रयोग में लाया जा सकता है, ठीक है। और इंटेरिक फेवर, इंटेरिक फेवर एक टाइफाइड जैसा ही है, मगर टाइफाइड तो दो तीन हफ्ते में होती है, ठीक है। और ये इंटेरिक फेवर जो है ये जल्द ही हो जाता है, एक हफ्ता भी नहीं हुआ हो जाता है इंटेरिक फेवर, टाइफाइड जैसा ही है, ठीक है। और गोनोरिया आप सभी को मालूम ही है, सिफिलिस भी मालूम है, डिप्थेरिया भी मालूम होगा, ठीक है। और पर्टुसिस जो है व्हीपिंग कफ, खोखी लगना मगर खोखी नहीं होना, उसे व्हीपिंग कफ कहते हैं, ठीक है। यूरेथ्राइटिस, यूरेथ्राइटिस मतलब हमारे जो किडनी में, किडनी के के यू बी भी कहा जाता है, किडनी यूरेटर ब्लैडर, ठीक है। तो यूरेटर जो है वो पाइप होता है, ठीक है। उसमें जो इन्फेक्शन होता है वो पत्थरी के दौरान भी हो सकता है, पत्थरी जो हमारे पास होने के दौरान जो इन्फेक्शन होता है उससे भी हो सकता है, अर्थात आपका यूरिन से भी हो सकता है इन्फेक्शन you ureter में, ठीक है। तो यूरेटर में जब भी इन्फेक्शन हो तो उसे यूरेथ्राइटिस भी कहा जाता है, ठीक है। प्रोफाइलैक्सिस ऑफ मैक्स इन्फेक्शन, जी हाँ, ये pro prophylaxis of max infection जो है वो एड्स पेशेंट पेशेंट में ही देखा जाता है और किसी और पेशेंट में नहीं देखा जा सकता है। जो एच I V positive है उसे प्रोफाइलैक्सिस ऑफ मैक्स इन्फेक्शन देखा जाता है उसमें, ठीक है। Skin and soft tissue infection, जी हाँ, स्किन के कोई भी पार्ट में इन्फेक्शन हुआ है तो आप इस टैबलेट का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपको लाभदायक होगा, क्योंकि ये बैक्टीरिया और वायरस दोनों को किल करती है और, और हमें बचाती है, ठीक है। और बात करें कंट्राइंडिकेशन, ये किन किन जगहों में इसे प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है।
तो बात करें सबसे पहले हार्ट अटैक। हार्ट अटैक और पेसमेकर डिवाइस जिसमें लगा हुआ है उसे मत दीजिए Azithromycin tablet, ठीक है। और जिसे सेवर किडनी प्रॉब्लम, जिसे भी किडनी में इन्फेक्शन हुआ है पत्थरी के दौरान जो भी हो, उसे नहीं देना चाहिए ये, ठीक है, ये टैबलेट। और बात करें लीवर इन्फेक्शन, जी हाँ, लीवर इन्फेक्शन में भी नहीं दिया जाता है, क्योंकि जब भी हम कोई भी टैबलेट खाते हैं तो वो हमारे बॉडी में जाकर ऑब्जर्व होती है, ऑब्जर्व होकर ब्लड में जाती है और ब्लड भी फिल्टर कौन करता है, लीवर। लीवर फिल्टर करने के वक्त लीवर में असर पड़ती है, ठीक है, तो ये टैबलेट नहीं दिया जाता है। और बात करें लो मैग्नीशियम इन ब्लड, जी हाँ, मैग्नीशियम लो जिसकी ब्लड में है तो उसे मत दीजिए ये टैबलेट, ब्लड टेस्ट करवा कर ही दीजिएगा, ठीक है। और लो पोटासियम, मैग्नीशियम ये सभी ब्लड टेस्ट में आ जाती है, आप चेक करके खाइएगा, ठीक है। अगर लो है तो आपको समस्या आ सकती है, इसलिए आप डॉक्टर की इजाज़त से ही खाइएगा, ठीक है। और बात करें स्केलेटल मसल डिसऑर्डर, जिसे भी हड्डी का, जोड़नी का जो भी समस्या है उसे भी नहीं दिया जा सकता है ये टैबलेट, ठीक है। और बात करें एबनॉर्मल हार्ट रिदमिक ईसीजी, जी हाँ, जिसे भी धुक धुक जो है कभी ज़ोर से धड़कना कभी स्लोली धड़कना, ढुकढुकी जो है वो एबनॉर्मल है आपकी, वो ईसीजी से पता चल जाता है। मगर जो ईसीजी नहीं भी किया है तो आपको जो धड़कन है वो कभी ज़ोर से धड़कता है और कभी स्लो होता है, तो समझ लीजिए आपको ईसीजी करा के एक बार चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि एबनॉर्मल हार्ट रिदमिक को नहीं दिया जा सकता है। कभी भी हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है, कभी भी लो हो सकता है हार्ट बीट, ठीक है। और बात करें माइस्थेनिया ग्रेविस, माइस्थेनिया ग्रेविस एक कंडीशन है जिसमें इम्यून सिस्टम जो है वो लो हो जाती है, ठीक है। हमारा इम्यून सिस्टम लो हो जाने के कारण हमारा बॉडी का स्केलेटन मसल्स जो भी है वो दर्द रहती है, ठीक है। और बात करें अल्कोहलिक, अल्कोहलिक पर्सन को भी नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि अल्कोहल में बहुत चीज़ ऐसे बहुत बैक्टीरियाज है जहाँ जिसे Azithromycin नहीं किल कर सकती है, ठीक है। तो वेस्ट है, जो अल्कोहल खाते हैं उसे नहीं देना चाहिए, ठीक है। और बात करें इसकी साइड इफ़ेक्ट, अगर आप खाते हो तो सामान्य साइड इफ़ेक्ट क्या क्या रहेगा, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि होना ही चाहिए, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो बात करें कॉमन साइड इफ़ेक्ट की, तो एपिगैस्ट्रिक भी हो सकती है। एपिगैस्ट्रिक, एपिगैस्ट्रिक मतलब बॉडी है, ढोरी के ठीक ऊपर साइड में जो है अपर साइड में हमारा जम्मा नो पार्ट होती है पेटों का, ठीक है, स्टोमक का नो पार्ट होता है। तो हमारा जो ढो-, ढोरी है अम्बिलिकल, उससे ठीक ऊपर जो है वो एपिगैस्ट्रिक पार्ट है, ठीक है। और जो अम्बिलिकल पार्ट के नीचे है, ढोरी के नीचे, वो हाइपोगैस्ट्रिक कहा जाता है। तो आपको दर्द रहेगा एपिगैस्ट्रिक में। और बात करें नोसिया, नोसिया भी हो सकती है और वोमिटिंग भी हो सकती है, डाइजीनेस चक्कर भी आ सकती है कभी-कभी, और एब्डोमिनल पेन भी हो सकती है और हेडेक भी हो सकती है। वर्टिगो वर्टिगो मतलब वही चक्कर आना, धुंधला पर देखना, कभी कभी ब्लर विजन होता है ना तो वो आ जाना, ठीक है। चक्कर झट से चक्कर देना, झट से दुबलापन हो जाना, झट से जो ब्लर हो जाना, ये सभी आता है वर्टिगो में, ठीक है। और डायरिया की बात करें तो वो तो है ही, क्योंकि खाते हैं तो निकालना तो पड़ेगा ही, तो एबनॉर्मल होगा तो वही होगा ना। राइथेमिया राइथेमिया एक कंडीशन है, ठीक है। ये एक कंडीशन हो है, वो कंडीशन जिसमें हमारा स्केलेटन मसल दर्द होता है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा। और हेयरिंग लॉस हेयरिंग लॉस मतलब हम जो सुनते हैं उससे साउंड आना, ठीक है, छन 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 साउंड रहना और बाहर में जो बोल रहा है वो नहीं सुनाई देगा, उसे ही हेयरिंग लॉस कहते हैं, ठीक है। तो वैसा हो जाना सदा के लिए नहीं होता है, मगर ये टैबलेट खाने के बाद किसी को दिखाई देता है और किसी को नहीं होता है, ठीक है। और बात करें इसकी डोजेज की, तो दो से पचास एम जी का जो टैबलेट है वो दिन में दो बार खा सकते हैं सात दिनों तक, ठीक है, अगर क्रिटिकल कंडीशन है। और नॉर्मल है तो दिन में एक बार ही खाना चाहिए, दो से पचास एम जी टैबलेट बच्चों के लिए है, ठीक है। और जो पाँच सौ एम जी टैबलेट है वो दिन में एक बार ही खाना चाहिए, ठीक है। और ये पाँच सौ एम जी जो है वो छः वर्ष से जितना भी ऊपर एज का है वो सभी को दिया जाता है सात दिनों तक। और डॉक्टर के मेडिकल चेकअप भी कराना चाहिए और मेडिकल चेकअप करके ही खाइएगा, नहीं तो घातक परिणाम भी भोगना पड़ सकता है आपको, ठीक है, भोगने पड़ सकती है आप। और बात करें इंटर रिएक्शन ड्रग्स की, जी हाँ, इंटर रिएक्शन ड्रग्स वो है जिसे हम खाने के बाद हमारे जो ड्रग्स जो है वो इंटर रिएक्शन एक दूसरे से करती है। इसीलिए जब भी हमें डॉक्टर के सलाह से जो कही गई है कि ये टैबलेट जो है एक के साथ एक मत खाइएगा, थोड़ी देर रुक कर खाइएगा दस पंद्रह मिनट, ठीक है। हम जब भी बीमार होते हैं तो हमें दो तीन दवाई देता है, ठीक है। तो देने के बाद वो क्या बोलते हैं कि एक साथ मत खाइएगा, पाँच पाँच मिनट के गैप में खाइएगा। मगर क्या करते हैं हम लोग, एक बार ही खा लेते हैं, वो खाने के बाद दूसरा, दूसरा खाने के बाद तीसरा, वेटिंग करने का आदत ही नहीं है। तो मैं बताना चाहूँगी ऐसा करोगे तो एक दूसरे से जो मेडिसिन है वो अंदर जाकर इंटरेक्शन करती है, इसीलिए जब भी खाते हो तो पाँच मिनट की गैप लेकर खाना, ठीक है। तो ऐसे में ही Azithromycin जो टैबलेट है एक साथ मत खाइएगा, नहीं तो इंटरेक्शन हो सकती है। और इंटरेक्शन ड्रग्स के नाम बोलूँ तो digoxin medicine, ebastine medicine, terfenadine medicine, colchicine medicine, phenytoin medicine, astemizole medicine, mizolastine medicine, antacid drugs जो कि एल्यूमिनियम एंड मैग्नीशियम साल्ट होती है वो भी नहीं खाना चाहिए, ठीक है।
और बात करें बाज़ार में जो आती है ब्रांड नेम, वो किन किन नामों से आता है तो बताना चाहूँगी नाम, ठीक है। AG fine tablet, AG fem tablet, AG Cip tablet, AG pro tablet, Azac tablet, AG walk tablet, Azithral tablet, AG tablet, Azivent tablet, Zubithro tablet, ये नाम से आपको मिल जाएगा बाज़ार में। मगर आप ढूंढने जाओ तो अकॉर्डिंग टू एरिया फ़र्क फ़र्क हो सकती है, इसलिए मैं आप सभी को बताना चाहूँगी जो आपका जेनरिक नाम होगा वो Azithromycin ही होगा। इसलिए आप जब भी ले तो Azithromycin जेनरिक नेम चेक करके ही लेना, ठीक है, क्योंकि ब्रांड नेम आपका कोई भी हो सकता है अकॉर्डिंग टू एरिया। तो इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
तो वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसा ही नया नया वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, मैं उसका रिप्लाई एक दो दिन के अंदर में दे ही दूंगी और साथ साथ आपके कहे अनुसार वीडियो बना दूंगी, ठीक है। और वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।